Hello friends, welcome back to my channel Study Korner. Friends, मैं रिचा, हमारी ये NCERT SCIENCE की क्लास चल रही है। NCERT SCIENCE की इससे पहले तीन वीडियो अपलोड हो गया है। हम चैप्टर वाइज NCERT को डिस्कस कर रहे हैं, तो हर एक वीडियो में हम लगभग दो चैप्टर को डिस्कस कर रहे हैं। तो सिक्स चैप्टर तक हमने डिस्कस कर लिया है, तीन वीडियो अपलोड हो चुका है। तो अगर आपने वो ना देखा हो तो पहले वो वीडियो देखिए, सारे ही वीडियो बेहद ही हेल्पफुल होंगे आपके किसी भी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप UPPSC, UPSSSC या रेलवे, बैंक, किसी से भी टीचिंग से रिलेटेड कोई exam, KVS, G triple S B, super TET, TET, ctet, इन सभी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से NCERT बेहद ही इम्पॉर्टेंट होता है। तो अभी हम NCERT SCIENCE की क्लास चला रहे हैं, चैप्टर वाइज सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं, हर वो इम्पोर्टेंट फैक्ट जान रहे हैं जो कि हमें जानना और हमारे एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। एक एक सब्जेक्ट को हम NCERT को ख़त्म करेंगे, पहले हम साइंस को ख़त्म करेंगे, इसके बाद आपको जिस भी सब्जेक्ट को पहले पढ़ना है वो कमेंट करके बताइएगा, हम उसकी क्लास चलाएंगे। ये एक तरह से शॉर्ट फॉर्म में आपको पूरी NCERT बुक मिल रही है, तो बिल्कुल इजी तरीके से और हर वो इम्पोर्टेंट चीज़ें मिल रही हैं। NCERT की बुक तो इम्पोर्टेंट होती ही है, ये आप सभी को पता होगा। सभी एग्ज़ाम का ट्रेंड अब NCERT से हो गया है, NCERT से ही लगभग क्वेश्चन बनते हैं। तो सारे वीडियो देखिए, अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स में। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन के बटन को ऑन कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। हम अपने आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम सातवें चैप्टर को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने तीन वीडियो के माध्यम से छः चैप्टर को डिस्कस कर लिया है। सातवें चैप्टर की बात की जाए तो आपको वीडियो में दिख रहा होगा, सातवें चैप्टर का नाम हमारी सिक्स क्लास की NCERT का सातवें चैप्टर का जो नाम है वो क्या है, पौधों को जानिए, मतलब Getting know to plant. तो अभी सिक्स क्लास की चल रही है, फिर सेवन, इस तरह से हम एक एक क्लास को ख़त्म करेंगे। पौधों को जानिए इस चैप्टर का नाम है। इस चैप्टर में plant के बारे में बताया गया है। तो ये एक इमेज दी हुई थी और अब इसमें plant के सभी पार्ट को बताया गया था, तो हम भी इस पार्ट को देख लेते हैं। जैसा कि आपको ये नीचे वाला पार्ट दिख रहा होगा, ये रूट होता है। इसके बाद ये ब्रांचेज होती हैं बीच बीच से जो निकलती हैं स्टेम से। ये क्या होता है, जो मेन वाला होता है ये स्टेम कहलाता है और इससे जो पत्तियाँ फूल वूल निकलती हैं ये सारे ब्रांच से होके निकलती हैं। ये लीफ है, स्टेम हमने बता ही दिया, और ये फ्रूट है। ये आपको सरसों का plant दिख रहा होगा, तो ये सरसों का फ्रूट है और ये सरसों का फ्लावर है। तो इस तरह से देखा जाए तो यही एक plant का मेन जो है वो पार्ट होता है। एक plant के जो मेन पार्ट होते हैं उसमें रूट होता है, स्टेम होता है, ब्रांच होता है, लीव्स होता है, फ्रूट होता है और फ्लावर होता है।
फ्लावर में मेल और फीमेल दो तरह के होते हैं, तो ये चीज़ें हम आगे देखेंगे। अब यहाँ पर एक बेसिक जो फ्लावर, एक plant का स्ट्रक्चर था वो हमने देखा और उसके पार्ट को देखा है हम। अब आगे आ जाते हैं और देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। तो आगे लिखा हुआ है कि तने एवं शाखाओं के आधार पर पौधों को तीन संवर्गों में बांटा गया है, शाक, श्रब और ट्री। तो एक तो झाड़ी हो गई, एक शाक हो गया और एक वृक्ष हो गया। शाक, झाड़ी, वृक्ष, तीन टाइप के पौधे बेसिकली होते हैं। शाक मतलब हर्ब, जो छोटे-छोटे पौधे होते हैं वो शाक कहलाते हैं। झाड़ी मतलब जो थोड़े से बड़े पौधे होते हैं उन्हें श्रब या झाड़ी कहते हैं। और वृक्ष या ट्री जो बड़े-बड़े पौधे हो, पेड़ होते हैं जैसे कि आम, बरगद, नीम, ये सारे वृक्ष की श्रेणी में आते हैं। नीचे आपको सब कुछ बिल्कुल क्लियर होगा, तो बस देखते जाइए चीज़ों को। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि plants are of three types based on stem and branches. तो ये स्टेम और ब्रांचेज के आधार पे इनको डिवाइड किया गया है। मैं दोनों ही लैंग्वेज में कोशिश करूँगी चीज़ों को क्लियर करने की, और उसके साथ साथ इमेज को भी लेके चलेंगे ताकि इमेज से भी चीज़ें क्लियर होती जाएं। तो यहाँ ये आपको एक ट्री का स्ट्रक्चर दिख रहा होगा। ये एक हर्ब है। हर्ब मतलब शाक, जैसे तुलसी का पौधा, धनिया का पौधा, ये सारे हर्ब की श्रेणी में आते हैं। श्रब मतलब थोड़े बड़े पौधे हो गए, जैसे गुड़हल का पौधा हो गया, गेंदे का पौधा हो गया, गुलाब, रोज हो गया, मतलब जो फ्लावर्स होते हैं वो श्रब की श्रेणी में आ जाएंगे। और उसके बाद ट्री का तो मैंने एग्जाम्पल बता दिया। और दो टाइप के और plant होते हैं, एक क्लाइंबर होता है और दूसरा क्या होता है, क्रीपर होता है। क्लाइंबर ये खुद से ऊपर नहीं चढ़ पाते हैं, मतलब इनके तने काफ़ी कमज़ोर होते हैं, तो ये किसी पौधे की शाखा से लिपट के ऊपर ग्रोथ करते हैं, बढ़ते हैं, तो इसलिए इनका नाम क्लाइंबर कहलाता है। और क्रीपर ऐसे छोटे-छोटे पौधे होते हैं, ऐसे पौधे होते हैं कह लीजिए, जिनकी तने बेहद ही कमज़ोर होते हैं। ये मतलब किसी भी पौधे की सहायता से भी ऊपर नहीं ग्रो कर पाते हैं, ये मिट्टी में, ज़मीन में ही फैलते रहते हैं, जैसे आप लौकी, कद्दू इत्यादि के पौधों को देखे होंगे, तो ये ज़मीन में ही फैले रहते हैं। और क्लाइंबर में मनी plant इत्यादि के पौधे आ जाएंगे। अब आगे आते हैं और देखते हैं हर्ब, श्रब और ट्री के बारे में थोड़ा सा डिटेल में। तो शाक क्या होता है? हरे एवं कोमल तने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? शाक कहलाते हैं। मतलब इनके तने जो हैं, स्टेम जो है वो काफ़ी कोमल, काफ़ी सॉफ्ट होती है, तो ऐसे ही पौधों को हम शाक कहते हैं। ये सामान्यतः छोटे होते हैं और अक्सर इनमें कई शाखाएं नहीं होती हैं। मतलब ये एक छोटा सा पेड़ होता है, इसमें ज़्यादा शाखाएं नहीं होती हैं, तो यही क्या कहलाता है, हमारा शाक कहलाता है।
नीचे आपको इमेज दिख रहा होगा शाक का, तो यहाँ से भी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी शाक की। तो यहाँ क्या दिखा है, लिखा है plants with green and tender stems are called herb, they are usually short and may not have many branches. तो यही क्या कहलाता है, हर्ब कहलाता है। यहाँ ये देख लीजिए छोटे-छोटे पौधे हैं जो आप गमलों में लगाते हैं घरों में, तो यही हर्ब कहलाते हैं। अब झाड़ी की बात की जाए तो झाड़ी या श्रब किसे कहते हैं, तो कुछ पौधों में शाखाएं तने के आधार के समीप से निकलती हैं। तना कठोर होता है परंतु अधिक मोटा नहीं होता है, इन्हें झाड़ी कहते हैं। जैसे कि हमने ऊपर शाक में देखा कि उनके तने काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, लेकिन झाड़ी के तने थोड़े उनसे मजबूत होते हैं। जैसे कि आप रोज या गुलाब के plant को देखें तो उसका जो स्टेम होता है वो हार्ड होता है, वो सॉफ्ट नहीं होता, उसको आप आसानी से नहीं तोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर यही चीज़ें लिखी हुई हैं कि पौधों में शाखाएं तने के आधार के समीप से निकलती हैं, इनका तना कठोर होता है परंतु ज़्यादा मोटा नहीं होता, इन्हें ही झाड़ी कहते हैं। यहाँ पर इमेज देख लीजिए, ये, ये बी वाला जो है ये आपका झाड़ी है, ऊपर ए वाला जो है वो शाक है। तो क्या है, some plants develop branches near the base of stem, the stem is hard but not very thick, such plants are called shrubs. तो इन्हें ही क्या कहेंगे, श्रब्स कहेंगे। अब आ जाते हैं वृक्ष में। वृक्ष क्या होता है, कुछ पौधे ऐसे होते हैं, कुछ पौधे बहुत ऊंचे होते हैं तथा इनके तने सुदृढ़ एवं गहरे होते हैं। इनमें शाखाएं भूमि से अधिक ऊंचाई पर तने के ऊपरी भाग से निकलती हैं, इन्हें वृक्ष कहते हैं। तो वृक्ष तो आप सभी ने देखा होगा और आप सभी उसको पहचानते भी होंगे। आम का हो गया, नीम का हो गया, पीपल का हो गया, तो ये सारे वृक्ष की श्रेणी में आते हैं। इनमें शाखाएं काफ़ी ऊपर से निकलती हैं, मतलब तने के ऊपर वाले भाग से ब्रांचेज निकलती हैं इनमें। तो यही लिखा हुआ है। और इनके तने जो हैं वो काफ़ी मोटे और काफ़ी हार्ड होते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं, ट्री कहलाते हैं। Some plants are very tall and have hard and thick stem, the stems have branches in the upper part much above the ground, such plants are called trees. तो ये हो गया ट्री, बाकी इसका इमेज आपको ऊपर दिखा ही दिया मैंने। तो अब आगे जो है वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये तीनों चीज़ें तो आप सबको पता ही रहा होगा। अब नेक्स्ट जो चौथा टाइप है वो है क्रीपर्स plant या विसर्पी लता कौन से कहलाते हैं। तो कमज़ोर तने यहाँ पर हो जाएगा, कमज़ोर तने वाले पौधे सीधे खड़े नहीं हो पाते और ये भूमि पर फैल जाते हैं, इन्हें ही विसर्पी लता या क्रीपर्स plant कहते हैं। जबकि कुछ पौधे, जबकि कुछ ऐसे होते हैं लताएं जो कि पौधों की सहायता से ऊपर चढ़ जाते हैं, इन्हें क्लाइंबर्स कहते हैं। तो क्लाइंबर्स का मतलब क्या हुआ? ऊपर चढ़ना। जो किसी पौधे की मदद से ऊपर चढ़ जाएं वो क्लाइंबर्स कहलाते हैं। और क्रीपर का मतलब रेंगना होता है, आप सब जानते होंगे। तो क्रीपर्स ऐसे plant को कहेंगे जो कि ऊपर नहीं चढ़ पाते, बेहद ही कमज़ोर होते हैं और ये मिट्टी पर ही फैले होते हैं, ज़मीन पर ही फैले रहते हैं। जैसे यहाँ पर आपको एक ये कद्दू का plant दिख रहा होगा, ये क्रीपर के अंतर्गत आता है। और ये पी जो है ये क्लाइंबर के अंतर्गत आता है। पी को अगर आप किसी डंडे में बांध दीजिए या किसी plant से सहारा दे दीजिए तो ये ऊपर चढ़ जाएगा। मनी plant अक्सर घरों में देखा गया, देखे होंगे आप कि मनी plant जो है ये क्लाइंबर के अंतर्गत आता है। ये क्या करता है, ये दीवार वगैरह को पकड़ के ऊपर चढ़ जाता है। तो ये कुछ चीज़ें थी। और ये अंगूर का भी हमारा जो plant है वो क्लाइंबर के अंतर्गत आता है। तो लौकी, कद्दू, इन सब की बात की जाए तो ये क्रीपर plant हैं। बाकी अंगूर का हो गया, पी का हो गया और मनी plant, ये सारे क्लाइंबर plant की श्रेणी में आते हैं। अब तना, जड़ और पत्ती, इन सब के बारे में हम डिटेल में जानेंगे। बात की जाए अब तने की, तो तना क्या होता है? जल तथा खनिज तने की पतली नलिकाओं द्वारा पत्तियों तथा पौधों के अन्य भागों तक पहुंचते हैं। तो ये बेहद ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। कई बार पूछा हुआ है कि पौधे के किस भाग के द्वारा जल और जो खनिज पदार्थ होते हैं वो पत्तियों तक पहुंचते हैं। आप सभी को पता होगा कि पत्तियां भोजन बनाने का कार्य करती हैं पौधों के लिए। तो अब भोजन बनाने का कार्य वो बिना पानी की हेल्प के नहीं करेंगी, तो उन तक पानी पहुंचता कैसे है? तो जो स्टेम होती है वो जड़ों के द्वारा क्या करेगी, जड़ें पानी को एब्जॉर्ब करेंगी मिट्टी से, उसके बाद वो तने को पहुंचाएंगी। और ये तने जो हैं ये जल तथा खनिज पदार्थ को इनमें जो पतली पतली नलिकाएं होती हैं उनके द्वारा पत्तियों तथा पौधों के अन्य भागों तक पहुंचाते हैं। जल तने में ऊपर की ओर चढ़ता है, अर्थात तना जल का संवहन करता है। तना पौधों को मजबूती प्रदान करता है। तो ये तो आप जानते ही होंगे कि पौधों को मजबूती प्रदान करने का कार्य कौन करता है, तो ये तना ही करता है। आगे तने के बारे में बताया गया है कि तने में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो तने पर पत्तियां, पुष्प तथा फल होते हैं। तो ये भी चीज़ें याद रखिएगा कि तने में क्या होता है। तो तने पर ही पत्तियां लगी होती हैं, फ्लावर्स लगे होते हैं और फ्रूट्स लगे होते हैं। सबसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो यही रहेगा कि water reaches to leaves through stem. तो ये चीज़ मत भूलिएगा। बाकी stem provides strength to plant. तो ये कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें थी, आगे और भी चीज़ें हैं।
आगे एक एक्सपेरिमेंट दिया हुआ था तने का, ये प्रूफ करने के लिए, बताने के लिए कि तने में, तने के द्वारा पानी पत्तियों या अन्य भागों तक कैसे पहुंचता है। तो ये एक एक्सपेरिमेंट था। एक फ्लावर को एक ग्लास के अंदर पहले प्योर पानी में, प्योर वाटर में डाला गया। तो अब इसमें तो आपको ये दिखेगा नहीं क्योंकि वाटर का कलर जो है यहाँ पे कोई भी कलर नहीं है। तो कैसे यहाँ यहाँ पर तो आपको पता नहीं चलेगा कि पानी तने के से गया या नहीं गया। तो यहाँ पर तो एक नॉर्मल फ्लावर और एक ग्लास में जो शुद्ध पानी है उसमें डाल के रखा गया है। उसके बाद एक दूसरा एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें दो ग्लास को लिया गया। एक ग्लास में रेड कलर डाला गया वाटर में और दूसरे ग्लास में ब्लू कलर वाटर में डाला गया। और एक फ्लावर को क्या किया गया, उसके स्टेम वाले पार्ट को बीच से फाड़ दिया गया, अलग नहीं किया गया, बस बीच से कट लगा दिया गया। कट लगा के उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया, ऊपर से नहीं नीचे से, सिर्फ तने वाले भाग को। उसके बाद इन दोनों ही पार्ट को अलग-अलग ग्लासों में डाल दिया गया। कुछ वक्त के बाद, चार से पाँच घंटे के बाद देखा गया कि अब फ्लावर का कलर, ये जो वाइट फ्लावर का कलर था, वाइट से क्या हो गया, ये कलर रेड और ब्लू कलर का हो गया। मतलब इस पानी के कलर को एब्जॉर्ब कर लिया ये फ्लावर का कलर। तो इस एक्सपेरिमेंट से प्रूफ होता है कि ये जो स्टेम है, यहाँ पर देखिए कोई रूट नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये स्टेम जो है ये क्या करता है, वाटर का संवहन करता है। मतलब पानी को यह नीचे स्टेम जो है पानी को नीचे से ये plant के अन्य भागों में ले जाने का कार्य करता है। तो ये एक एक्सपेरिमेंट था, हमारी NCERT की बुक में मैंने दिखा दिया और समझा भी दिया इसका मतलब क्या है। अब आगे बढ़ते हैं और पत्ती के बारे में, मतलब लीव्स के बारे में बताया गया है, लीव्स की क्वालिटी की या प्रॉपर्टी के बारे में बताया गया है। तो लीव्स को देखा जाए तो यहाँ पर बताया गया है कि पत्ती जिस भाग के द्वारा तने से जुड़ी रहती है उस भाग को पेटियोल कहते हैं। पत्ती के चौड़े हरे भाग को लैमिना कहते हैं। परेशान मत होइए, ये चीज़ें हम इमेज के द्वारा भी जानेंगे। तो यहाँ पर क्या बताया गया है, पत्ती जिस भाग द्वारा तने होगा, ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है, तने से जुड़ी रहती है उस भाग को क्या कहते हैं, पेटियोल कहते हैं। तो हम इमेज में देखते हैं पेटियोल कहाँ है। तो ये आप पत्ती के डंठल को देख रहे होंगे, इस वाले पार्ट को, ये तने से जिस भाग से जुड़ी रहती है इसे ही क्या कहते हैं, इसे ही पेटियोल कहते हैं। मतलब ये जो लंबी वाली डंडी रहती है पत्ती की, इसे हम क्या कहते हैं, पेटियोल कहते हैं। ठीक है, पत्ती के दो पार्ट होते हैं, एक पेटियोल होता है और दूसरा लैमिना होता है। अब ये जो पूरी पत्ती हमारी हो गई ग्रीन कलर का, इस पूरी पत्ती को अगर एक कॉमन नाम दिया जाए तो इसे लैमिना कहते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो पत्ती के दो पार्ट आपको दिखेंगे, मेन दो पार्ट, एक तो पेटियोल दिखेगा और दूसरा क्या दिखेगा, लैमिना। पेटियोल मतलब पर्णवृंत और लैमिना मतलब फलक होता है।
साइंस में आप हिंदी में कम जाके इंग्लिश में चीज़ों को ज़्यादा समझिए तो ज़्यादा आसान होगा, क्योंकि हिंदी बहुत ही टफ है। बाकी मैं आपको दोनों ही लैंग्वेज में बताने की कोशिश कर रही हूँ। अब लैमिना वाले पार्ट को देखा जाए, मतलब ये जो पत्ती का चौड़ा पार्ट है, जो मेन पत्ती होती है, इसको देखा जाए तो इसमें भी कई पार्ट होते हैं। पत्ती में अक्सर आपने पत्ती की संरचना में एक बीच का पार्ट देखा होगा, जैसा कि इस पत्ती में आपको दिख रहा है। ये जो बीच वाला पार्ट होता है इसे ही क्या कहते हैं, मिडरिब कहते हैं। इसके दोनों ओर से फिर क्या होती है, संरचनाएं बनी होती हैं। मिडरिब के दोनों ओर जो संरचनाएं होती हैं उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें वेन्स कहते हैं या वेन कहते हैं, ठीक है। और उनके बीच में जो गैप होता है, उनके बीच में जो जगह होती है या छोटी-छोटी संरचनाएं होती हैं, उन्हें वेन्यूल्स कहते हैं। ये जो पत्ती का सबसे किनारा नुकीला वाला भाग होता है इसे टिप कहा जाता है और किनारे वाले पतले भाग को मार्जिन कहा जाता है। तो ये तो पत्ती के कुछ पार्ट थे जो कि जानना जरूरी था। अब आगे पत्ती का क्या कार्य है वो देख लेते हैं। ये बेहद ही इम्पॉर्टेंट रहता है, चाहे वो जड़ हो, चाहे स्टेम हो या पत्ती हो, इनके जो वर्क होते हैं यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो पत्ती पर उपस्थित रेखाओं को क्या कहते हैं, वेन्स कहते हैं। हमने देख लिया ये मध्य में स्थित जो रेखा है इसे मिड रिब कहते हैं। पत्ती पर शिराओं द्वारा बनाए गए डिज़ाइन को क्या कहते हैं, लीफ वेनेशन कहते हैं। तो जो पत्ती में इस तरह से जिगजैग जो स्ट्रक्चर बना होता है इन्हें ही क्या कहते हैं, लीफ वेनेशन कहते हैं। लीफ वेनेशन की बात की जाए तो दो तरह के होते हैं, मतलब जो पत्ती में डिज़ाइन होती हैं ये दो टाइप के होते हैं। तो ये दो टाइप के हैं, देखिए ऐसे बीच में ये मिडरिब होती है, इसके दोनों तरफ ऐसे ऐसे डिज़ाइन बने होते हैं। अब ये डिज़ाइन भी दो तरह के बने होते हैं, एक तो जालनुमा बने होते हैं और एक इस तरह से सिंपल सा बने होते हैं। जो जालनुमा रहते हैं वो कैसे होते हैं, वो जाल टाइप का बना होता है। तो अब यहाँ पर आगे वही बताया गया है कि दो तरह के लीफ वेनेशन होते हैं। पहला रेटिकुलेट वेनेशन या जिसे कहते हैं हिंदी में जालिकार रूपी शिरा विन्यास। तो ली रेटिकुलेट वेनेशन की बात की जाए तो ये क्या होता है, शिराओं द्वारा बनाई गई जाल नुमा डिज़ाइन यदि मिड रिब के दोनों तरफ है तो इसे जालिका रूपी शिरा विन्यास कहते हैं। तो जो वेन्स हैं, वेन्स ही ये स्ट्रक्चर बनाती हैं, तो वेन्स के द्वारा अगर जाल नुमा संरचनाएं बनी हैं मिड रिब के दोनों ओर तो इन्हें क्या कहेंगे, इन्हें रेटिकुलेट वेनेशन कहेंगे। आगे इमेज में अभी ये दोनों ही दिखा दूंगी, ये देख लीजिए यहाँ पे पहले। अच्छा, रेटिकुलेट वेनेशन ये आपको दिख रहा होगा, जैसे आम का पत्ता हो गया, पीपल का पत्ता हो गया या गुड़हल का पत्ता हो गया, इन सभी में रेटिकुलेट वेनेशन होता है। तो यहाँ पर ये हमारी मिड रिब है और इसके तरफ दोनों तरफ वेन्स जो हैं देखिए जाल रूपी संरचनाओं में बनी हुई हैं। तो यही क्या कहलाता है हमारा लीफ रेटिकुलेट लीफ वेनेशन कहलाता है। अब दूसरा वाला देख लेते हैं। दूसरा वाला क्या है? दूसरा है समानांतर शिरा विन्यास या पैरेलल वेनेशन। पैरेलल वेनेशन क्या होता है? घास की पत्तियों में शिराएं एक दूसरे के समानांतर होती हैं। इस तरह से जो ये इस तरह वाली संरचना होती है इसे ही पैरेलल लीफ वेनेशन कहते हैं। मिडरिब के दोनों तरफ बस ऐसे सिंपल सा स्ट्रक्चर बना रहेगा। तो ये अब आप कमेंट करके बताइए कि किन किन पत्तियों में इस तरह की संरचना देखते हैं पैरेलल लीफ वेनेशन। बाकी यहाँ पे एक एग्जाम्पल आपको बता दिया गया है कि घास की पत्तियों में ये वेनेशन पाया जाता है। अब कुछ वृक्ष हैं उनमें उनकी पत, कुछ पौधे हैं उनकी पत्तियों में भी इस तरह का वेनेशन पाया जाता है, तो उनका एग्जाम्पल अब आप बताएंगे। इसके बाद अब आ जाते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट अपनी पॉइंट पे, जो लीफ का वर्क है वो क्या है। सबसे इम्पॉर्टेंट रोल हमारा लीफ प्ले करती है plant के लिए। पत्तियों में क्लोरोफिल होता है, बेहद ही इम्पॉर्टेंट है, सीधे सीधे क्वेश्चन बनता है क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है या plant के किस पार्ट में क्लोरोफिल पाया जाता है। तो plant की पत्तियों में, लीव्स में क्लोरोफिल पाया जाता है। अब ये करती क्या है, तो ये पानी और कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करके सूर्य के प्रकाश में भोजन को संश्लेषित करती हैं। इसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कहते हैं। जो हमारी पत्तियां होती हैं वो क्या करती हैं, उनमें क्लोरोफिल होता है। अब पत्तियों को तनों से वाटर मिल गया, इसके बाद पत्तियां कार्बन डाइऑक्साइड को भी एब्जॉर्व करती हैं इन्वायरमेंट से हमारे, और जो सूर्य का प्रकाश होता है उसे लेकर के इन सभी की प्रेजेंस में ये भोजन का निर्माण करती हैं खुद के लिए। तो यही होता है, यही प्रोसेस क्या कहलाती है, फोटोसिंथेसिस। मतलब सूर्य की प्रेजेंस में ही ये प्रोसेस होगा। तो सूर्य की प्रेजेंस में सबसे पहला क्वेश्चन यही बनता है, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ सूर्य का प्रकाश होता है। जैसे कि आप देखे होंगे कई बार अगर आप गमलों को घर के अंदर अंधेरी जगह में रख दें तो वो सूख जाते हैं, उनकी पत्तियां काली पड़ जाती हैं। ऐसा क्यों होता है, कभी सोचिए। तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि पौधे को पहली बात तो सूर्य का प्रकाश नहीं मिल रहा है, उसे आ, हो सकता है पानी ना मिल पा रहा हो उस अंधेरे कमरे में, और कार्बन डाइऑक्साइड अगर मिल भी जाता है तब भी वो भोजन का निर्माण खुद के लिए नहीं कर पाएगी, और भोजन का निर्माण नहीं कर पाएगी तो वो जीवित नहीं रह पाएगी। तो इस तरह से पत्तियां अंधेरी जगह पे सूख जाती हैं। इन सभी चीज़ों से यही प्रूफ होता है कि पत्तियां जो हैं वह सूर्य की उपस्थिति में ही, सूर्य के प्रकाश की प्रेजेंस में ही फूड का निर्माण करती हैं। इसे ही क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कहते हैं।
इस प्रक्रिया में वातावरण में ऑक्सीजन निकलता है। इसी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के तहत ही हमारे इन्वायरमेंट में ऑक्सीजन रिलीज होता है, जिसे हम लोग ग्रहण करते हैं। तो देखा जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड को हम निकालते हैं, जिसे कि पेड़ पौधे एब्जॉर्ब करके हमारे लिए ऑक्सीजन का निर्माण करती हैं। तो इस तरह से हमारी लाइफ के लिए पेड़ पौधे बेहद ही ज़रूरी होते हैं, क्योंकि अगर ये हमारे इस इन्वायरमेंट में ना रहे, पेड़ पौधे हमारी धरती पे ना रहे, तो कोई भी मनुष्य जीवित नहीं रह सकता है, क्योंकि हमें ऑक्सीजन जो है वो पेड़ पौधे से ही मिलता है। और कार्बन डाइऑक्साइड जो विभिन्न चीज़ों के द्वारा निकलती है, जो हमारे इन्वायरमेंट में है, अगर ये पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो उनकी मात्रा इतनी ज़्यादा हो जाएगी कार्बन डाइऑक्साइड की, जो कि हमारी सेहत के लिए बेहद ही हार्मफुल होता है। तो ये पेड़ पौधे हमारे लिए एक तरह से समझिए तो जीवन देने वाले होते हैं। तो यही चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है। अब आगे लिखा हुआ है कि इस प्रक्रिया में वातावरण में ऑक्सीजन निकलता है, अंततः पौधों के विभिन्न भागों में मंड के रूप में भोजन संचित हो जाता है। तो जो पौधे फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड को, फूड का निर्माण करते हैं, वो मंड या स्टार्च के रूप में उनके शरीर के विभिन्न भागों में एकत्रित हो जाता है। पत्ती सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ही मंड का संश्लेषण करती है, मतलब भोज्य पदार्थ का निर्माण करती है। तना पत्ती को जल पहुंचाने का कार्य करता है, पत्ती जल का उपयोग अपना भोजन बनाने में करती है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर एक एग्ज़ाम के थ्रू फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस दी हुई है। देखिए यहाँ पर ये एक plant है, ये plant की लीव्स पत्तियाँ हैं। ये इसने क्या किया, सूर्य की प्रकाश को एब्जॉर्ब किया पत्तियों ने, ठीक है। और यहाँ से इसे सनलाइट, सूर्य की प्रकाश, सूर्य का प्रकाश मिला और कार्बन डाइऑक्साइड जो कि हमारे इन्वायरमेंट में बहुत है, हम जिससे कि हमारा जो गाड़ी मोटर हैं इन सभी के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है और इन्वायरमेंट में वो रहता है। तो इन्वायरमेंट से पौधे को कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल गया, सूर्य से उसे सूर्य का प्रकाश भी मिल गया और ये जो तने हैं ये इसे मिट्टी से वाटर भी दे दिया। तो यही तीन मेन जो रिक्वायरमेंट होती है फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के लिए। तो जब पौधे को ये तीनों चीज़ें मिल जाएंगी तो ये क्या करेंगे, खुद के लिए भोजन का निर्माण करेंगी और हमारे लिए ऑक्सीजन का निर्माण करेंगी। तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के बाद दो चीज़ें होती हैं, एक तो ग्लूकोज का निर्माण होता है और दूसरा ऑक्सीजन का। तो ग्लूकोज भोजन, पौधे का भोजन होता है और ऑक्सीजन हमारे लिए जीवनदायी होता है। तो इस तरह से आपको बहुत ही इजी तरह से इस इमेज के द्वारा भी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस समझ में आ गई होगी।
अब आगे बढ़ते हैं और दूसरा जो प्रोसेस है वो है ट्रांसपीरेशन का। तो कुछ चीज़ें हैं जैसे फोटोसिंथेसिस बेहद ही इंपॉर्टेंट होता है, ट्रांसपीरेशन भी बेहद ही इम्पॉर्टेंट होता है। तो ट्रांसपीरेशन या वाष्पोत्सर्जन की बात की जाए तो ये क्या होता है? वाष्पोत्सर्जन क्या है? जल वाष्प के रूप में पत्तियों से पानी का निकलना ही वाष्पोत्सर्जन होता है। क्या होता है? सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में पौधों की पत्तियों से वाटर भी रिलीज होती है। वाटर रिलीज जो होती है, आप इसको देख भी सकते हैं, किसी पौधे की आप पत्ती को लीजिए, उसे एक पन्नी में बांध दीजिए पौधे की पत्ती को, तो कुछ वक्त आप बाद देखेंगे कि उस पॉलीथीन के अंदर क्या होगा, वाटर की बूंदें आपको नज़र आने लगेंगी। तो ये भी एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है NCERT में, एक लीफ को एक पॉलीथीन में बांध के रखा गया है, तो कुछ वक्त के बाद देखा गया कि उस पॉलीथीन के अंदर वाटर के छोटी-छोटी बूंदें देखने को मिलती हैं। तो यही क्या है, ट्रांसपीरेशन होता है, मतलब कि जो जल वाष्प के रूप में पत्तियों से पानी निकलता है, इसे ही क्या कहते हैं, ट्रांसपीरेशन या वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। अब आ जाते हैं, हमने स्टेम को देख लिया, लीफ को देख लिया, अब रूट को देखते हैं। रूट को भी जानना इम्पोर्टेंट है। रूट या जड़ की बात की जाए तो जड़ें पौधों को मिट्टी में मजबूती से जमाए रखती हैं। तो सबसे पहला जो वर्क है रूट का वो यही है कि ये किसी भी पौधे को खड़ा रखने का कार्य करती है, उसको मजबूती से मिट्टी में जमा के रखती है। अगर जड़ें ना रहें तो पौधे मिट्टी में खड़े ही नहीं हो सकते हैं। जड़ें मृदा से जल एवं खनिजों को अवशोषित करती हैं। जड़ों में अधिकांशतः नीचे की ओर ग्रोथ होता है। तो जिस तरह से आपने देखा स्टेम जो है तना वो ऊपर की ओर ग्रोथ करता है, उसी तरह से जो जड़ें होती हैं, रूट होती हैं, वो नीचे की तरफ ग्रोथ करती हैं। तो नीचे की तरफ वो ग्रोथ क्यों करती हैं? पानी की तलाश में और खनिज की तलाश में। तो पानी उन्हें जब मिल जाता है तो उनकी तलाश पूरी हो जाती है। तो इस तरह से वो हमेशा नीचे की तरफ ग्रोथ करती रहती हैं जल और खनिज के लिए। तो वही चीज़ें लिखी हुई है, जबकि तनों में ऊपर की ओर वृद्धि होता है। तो ये चीज़ें तो बहुत बेसिक है, इतना तो आप अपना सेंस भी यूज करके समझ सकते हैं। अब जड़ों के भी टू टाइप्स होते हैं। जिस तरह से हमने पत्तियों के टाइप देखे उसी तरह से बताया गया है कि जड़ें भी दो तरह की होती हैं। एक तो टैप रूट या हिंदी में कहा जाए तो मूसला जड़, और दूसरा फाइब्रस रूट या रेशेदार जड़। टैप रूट की बात की जाए तो इसमें एक मुख्य जड़ होती है और उससे छोटी-छोटी अन्य पार्श्व जड़ें निकली होती हैं। जैसे मूली एक जड़ है, गाजर एक जड़ है, ठीक है। तो ये किस जड़, ये किस टाइप का जड़ है? तो ये टैप रूट ही तो है। देखिए ना, मूली एक, एक लंबा सा होता है इस तरह से एक स्ट्रक्चर होता है और इसमें छोटे छोटे रोए निकले रहते हैं ऐसे ऐसे इस टाइप के। तो यही क्या है, यही तो इसमें लिखा है कि एक मुख्य जड़ होती है जो हम खाते हैं, जो एडिबल पार्ट है मूली का, वो एक मुख्य जड़ हो गई और उससे छोटे छोटे रोए जैसे ऐसे धागे जैसे जो निकले होते हैं वो पार्श्व जड़ कहलाती है। तो यही है टैप रूट। बहुत आसान लैंग्वेज में आप मूली और गाजर को देख लीजिए तो ये टैप रूट का एग्जाम्पल है। अब इसके बाद फाइब्रस रूट में आ जाइए तो फाइब्रस रूट क्या होता है, जिन पौधों की जड़ों में कोई मुख्य जड़ नहीं होती है, सभी जड़ें एक समान दिखाई देती हैं, इन्हें ही फाइब्रस रूट या झकड़ा जड़ हिंदी में कहते हैं। तो ऐसे इसमें क्या होगा, स्टेम के बाद से ढेर सारी जड़ें एक ही जगह से इस तरह से निकली होंगी, कोई मेन जड़ नहीं होगी। यहाँ पे बहुत ढेर सारी जड़ें ऐसे स्टेम के ही पार्ट से निकली रहती हैं, तो यही क्या कहलाती हैं, झकड़ा जड़ या फाइब्रस रूट कहलाती हैं। अब आगे आते हैं और इसका इमेज भी देख लीजिए, यहाँ पर इमेज भी दिया हुआ है। ये है हमारा फाइब्रस रूट का स्टेम से ढेर सारी जड़ें एक साथ निकली हुई हैं और उसके बाद ये हमारा टैप रूट है, एक मेन जड़ होती है और इसके साइड से कुछ छोटी छोटी पार्श्व जड़ें निकली होती हैं, तो यही क्या है, टैप रूट हो गया। तो ये कुछ चीज़ें थी रूट के बारे में। अब यहाँ पर एग्जाम्पल भी दे दिया गया है, गाजर, मूली, सलजम, शकरकंद, टैपियोका इत्यादि जड़ों के उदाहरण है क्योंकि इनमें भोजन भंडारित रहता है। तो ये पूछ लेता है कि जड़ें कौन कौन सी हैं, तो ये ध्यान रखिएगा, गाजर, मूली, सलजम, शकरकंद ये इत्यादि ये सब क्या हैं, जड़ें होती हैं। अब जो मेन पार्ट है इस चैप्टर का फ्लावर है। फ्लावर भी इम्पॉर्टेंट है काफ़ी क्योंकि यहाँ से कई क्वेश्चन बन सकता है। तो फ्लावर की बात की जाए, हिंदी में इसको पुष्प कहते हैं। यह क्या होता है, यह पौधे का रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होता है। फ्लावर्स के कई पार्ट होते हैं, तो इनके पार्ट को भी जानिए। यहाँ पर एक फ्लावर दिख रहा है आपको। अब इसमें से मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करती हूँ, पहले आप इमेज से सारी चीज़ें क्लियर कर लेंगे तभी आगे चीज़ें समझ में आएंगी। तो आप फ्लावर के पार्ट को देखते हैं। कोई भी आप फ्लावर जैसे गुलाब का फूल तोड़ेंगे तो उसके नीचे जो है ग्रीन कलर की इस तरह पत्ती नुमा संरचना होती है, लगी होती है, इसे क्या कहते हैं, इसे सेपल कहते हैं। ठीक है, सेपल के बाद जो रोज या गुलाब या गुड़हल किसी की भी जो पत्तियां होती हैं, मतलब जो कलरफुल पार्ट होता है वो क्या कहलाता है, वो पेटल कहलाता है। पेटल के बाद क्या आता है, दो चीज़ें आती हैं, एक पिस्टिल होता है और एक स्टेमन होता है। स्टेमन की बात की जाए तो ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है और पिस्टिल की बात की जाए तो ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। तो पिस्टिल ये बीच में एक बड़ी सी संरचना होती है, ये पिस्टिल कहलाती है और फ्लावर्स में ऐसे छोटे छोटे कई जो पार्ट निकले होते हैं ये स्टेमन कहलाते हैं। गुड़हल के फूल को आप उठाइए और देखिए, ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। गुड़हल के फूल में आप देखते होंगे छोटी छोटी इस तरह से कई संरचनाएं बाहर निकली रहती हैं, तो यही स्टेमन कहलाती है। और एक बीच में लंबी सी बड़ी सी संरचना होती है वो पिस्टल कहलाती है।
गुड़हल का जो रेड वाला पार्ट होता है वो पेटल कहलाता है और उसके नीचे ग्रीन कलर का इस तरह से पत्ती नुमा पार्ट होता है वो सेपल कहलाता है। तो कोई भी फ्लावर उठाइए और एक बार ये चीज़ें अपने आँख के सामने देखेंगे तो ज़्यादा आसान होगा समझने में। अब यहाँ वही चीज़ें लिखी हुई हैं जो ऊपर मैंने बता दिया है। सेपल क्या होता है? पुष्प के नीचे लगी पत्ती जैसी संरचना होती है। पेटल क्या होता है? पुष्प का जो रंग बिरंगा पार्ट होता है वही पेटल कहलाता है। जैसे गुलाब में आप पिंक कलर, रेड कलर ये सारी चीज़ें देखते हैं। इसके बाद अब स्टेमन की बात की जाए, स्टेमन बेहद ही इंपॉर्टेंट होता है, मतलब मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो स्टेमन और पिस्टिल को जानना बेहद ही इंपॉर्टेंट है। स्टेमन की बात की जाए तो यह मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है किसी भी फ्लावर का। <clears throat> इसके विभिन्न भागों में अब इसके भी कई पार्ट होते हैं। अब ये एक स्टेमन का स्ट्रक्चर आप देखिए, गुड़हल के फूल को आप देखेंगे तो ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर वहाँ पर आपको दिखेंगी। ये स्टेमन होता है, कई किसी पुष्प में एक या दो होती हैं और किसी पुष्प में ये कई होती हैं, तो इनकी संख्या पाँच से सात के करीब होती है। तो स्टेमन की बात की जाए तो इसके विभिन्न भागों में स्टेमन, एंथर और पॉलन ग्रेन होता है। तो ये एक स्टेमन है। स्टेमन में यहाँ पर एक फिलामेंट होता है। ये जो लंबी तंतु जैसी संरचना होती है, धागे जैसी, इसे क्या कहते हैं? फिलामेंट कहते हैं। इसके बाद ये एंथर आता है, जो ऊपर थोड़ा सा इस तरह से चपटा हुआ स्ट्रक्चर होता है, ये एंथर कहलाता है। और एंथर के अंदर इसको, इसका अगर काटा जाए तो इसके अंदर आपको पॉलन ग्रेन्स दिखेंगी, बीज नुमा कुछ छोटा छोटा इसके अंदर रहता है, वही क्या कहलाता है? पॉलन ग्रेन कहलाता है। तो इसके अंदर पॉलन ग्रेन रहती है। तो ये इसका पार्ट पूछ लेता है कि स्टेमन में क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं, तो फिलामेंट, एंथर और पॉलन ग्रेन, ये चीज़ें स्टेमन का पार्ट होती हैं। अब इसके बाद हम देख लेते हैं पिस्टिल की, या हिंदी में इसे क्या कहेंगे, स्त्री केसर की। पिस्टिल को यह फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है मेनली किसी पुष्प का, किसी फ्लावर का। अब पिस्टिल के पार्ट को देखा जाए तो इसमें मेन क्या होता है, ओवरी होता है, ओव्यूल होता है। तो ये बेहद ही इम्पोर्टेंट है फ्लावर का। ओवरी और ओव्यूल की बात की जाए तो ये वाला पार्ट पिस्टिल में जो बीच वाला थोड़ा सा चौड़ा और फूला हुआ भाग होता है, ये ओवरी कहलाता है। और ओवरी के बाद उसके ऊपर जो भाग होता है वो स्टाइल कहलाता है और उसके ऊपर वाला भाग स्टिग्मा कहलाता है। तो ये एक पिस्टिल का पार्ट है, उसका डिवाइडेशन है, नीचे फिलामेंट होंगे, उसके बाद ओवरी होगा, ओवरी के बाद स्टाइल, स्टाइल के बाद सबसे ऊपर वाला पार्ट स्टिग्मा कहा जाता है। अब इस ओवरी वाले पार्ट को अगर काटा जाए, इसका डिसेक्शन किया जाए तो क्या होगा?
इसको काटा जाए तो आप देखेंगे इस ओवरी के अंदर ओव्यूल होते हैं। इन्हीं से, इन्हीं ओव्यूल से, जिसे आप हिंदी में बीज कहते हैं, इन्हीं ओव्यूल से क्या होता है, किसी भी पौधे का निर्माण होता है। तो ये ओव्यूल होता है, ओव्यूल इस ओवरी के अंदर पाया जाता है। तो ओवरी, ओव्यूल, स्टाइल, स्टिग्मा, ये सारी चीज़ें पिस्टिल के पार्ट के अंतर्गत आती हैं। तो ये पार्ट इंपॉर्टेंट होता है यहाँ से। अब हमारी NCERT में लास्ट में जो चैप्टर की समरी दी हुई है वो भी देख लेते हैं। यहाँ मैंने NCERT बुक का ही इमेज क्लिक करके लगा दिया है, पेस्ट किया है। तो ये समरी भी एक बार देख लेते हैं। कई बार क्वेश्चन सीधे सीधे इस समरी वाले पार्ट से ही पूछ लेता है। सामान्यतः पौधों का वर्गीकरण उनकी ऊंचाई, तने एवं शाखाओं के आधार पर शाक, झाड़ी एवं वृक्ष में किया जाता है। ये चीज़ें हमने देखी। तनों पर पत्तियां, पुष्प तथा फल होता है। सामान्यतः पत्ती में पर्णवृंत और फलक होते हैं। तो ये पत्ती का पार्ट है, हमने ऊपर देख लिया था। पत्ती में शिराओं, जो वेन्स होती हैं, वेन्स का प्रतिरूप आ, क्या कहलाता है, शिरा विन्यास कहलाता है। यह जालिका रूपी अथवा समानांतर हो सकती हैं। तो ये भी देख लिए हैं, रेटिकुलेट और क्या पैरेलल होती हैं लीफ वेनेशन। पत्तियां वाष्पोत्सर्जन क्रिया द्वारा जलवाष्प को वायु में निष्कासित करती हैं। तो ये पॉइंट बेहद इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे यही पूछ सकता है कि किस प्रोसेस के थ्रू जो लीव्स हैं वो वायु में जल वाष्प को रिलीज करती हैं, तो वह वाष्पोत्सर्जन या ट्रांसपिरेशन प्रोसेस के माध्यम से। हरी पत्तियां सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु एवं जल से फोटोसिंथेसिस की क्रिया द्वारा भोजन का निर्माण करती हैं। तो फोटोसिंथेसिस तो पूरी तरह से रट लीजिए, इसकी प्रोसेस को रट लीजिए। जड़ें मिट्टी से जल एवं खनिज पदार्थों का अवशोषण करती हैं तथा पौधों को मिट्टी में दृढ़ता से जमाए रखती हैं। तो ये रूट का कार्य है, बेसिकली जो रूट का कार्य होता है मेन। जड़ें मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं, टैप रूट और हमने देख लिया है, और रेशेदार जड़। फिर जालिका रूपी शिराविन्यास, यहाँ फिर पत्ती में आ गए हैं हम। जालिका रूपी शिराविन्यास युक्त पत्तियों वाले पौधों में जड़ें मूसला जड़ होती हैं। तो यहाँ एक नई चीज़ हमारी समरी में बताई गई है कि जो जालिका रूपी लीफ वेनेशन होता है उसमें क्या होती हैं, ऐसी पत्तियों वाले पौधों की जड़ें कैसी होती हैं, टैप रूट इनमें होता है। जबकि जो पैरेलल लीफ वेनेशन होता है इनकी जड़ें कैसी होती हैं, इनकी जड़ें रेशेदार होती हैं। तो ये इम्पॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। अब जैसे हमने पैरेलल लीफ वेनेशन में घास का एग्जाम्पल देखा था, तो घास को आप उखाड़िए और अब उसको देखिए कि उसमें किस टाइप की रूट होती हैं, टैप रूट या एडवेंटिशियस रूट। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि जो लीफ, जो समानांतर शिराविन्यास वाली पत्तियाँ होती हैं उनकी जड़ें कैसी होती हैं, रेशेदार होती हैं। तो अब इसको आप टेस्ट करिए किसी भी जड़ को उखाड़ के।
तने द्वारा जड़ों से पत्तियों को जल और पत्तियों से भोजन पौधों के अन्य भागों तक पहुंचता है। पुष्प के विभिन्न भाग हैं, बाह्य दल, पंखुड़ी, पुंकेसर और स्त्रीकेसर। तो ये किसी फ्लावर का भाग होता है, ये चीज़ें हमने देख लिया हुआ है। तो ये तो रही फ्रेंड्स हमारी सेवन्थ क्लास। अब वीडियो ये काफ़ी लंबा हो रहा है क्योंकि चैप्टर काफ़ी लंबा था। नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर एट को डिस्कस करेंगे, जो कि रहेगा शरीर में गति या बॉडी मूवमेंट। तो बहुत कुछ है इस चैप्टर में भी देखने को, आप एक बार इस चैप्टर को देखिए। इसमें हम बोन्स को देखेंगे, मसल्स को देखेंगे, हमारे किस पार्ट में कितनी बोन्स होती हैं, वो सारी चीज़ें इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो पूरी NCERT को इस तरह से हम इमेज के माध्यम से या जिस तरह से भी पॉसिबल होगा समझने की कोशिश करेंगे। इसके बाद भी अगर आपको कोई चीज़ क्लियर नहीं हो रही है तो आप बेझिझक कमेंट करिए, मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में उन चीज़ों को क्लियर करूँगी। लेकिन बस आपको चीज़ें समझ में आनी चाहिए, ऐसा पढ़िए कि दोबारा उसमें कोई कन्फ्यूज़न ना बचे। जो भी पढ़िए एक बार पढ़िए और पूरी तरह से उसे क्लियर करके ही आगे बढ़िए। अपने नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स हम फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।